असलाम अलेकम दोस्तों में दे आप सब खेरेस से होंगे आज मैं यहां लोकोशेड डाया हुआ था मीरप्रखास मीटर गेज तो उसके करीब ही यह ट्रंड टेबल मोजूद है और इंजन भी आ रहा है यहां ट्रंड होने के लिए तो मैंने सोचा क्यों ना यह सीन भी आपको इस वक्त जो इंजन आ रहा है उसका रुख है खोक्रापार की दरफ और इस इंजन का रुख करेंगे हाइदराबाद की दरफ क्योंकि यह 152 डाउन शालतीव एक्सपेस को वापस लेकर जाएगा अभी यह 151 अप शालतीव एक्सपेस को लेकर यहां आया है तो दोस्तों इंजन की लाइट सामने से नजर आ रही है और इंजन आके यहां प्लेस हो जाएगा और उसके बाद इसको घुमाया जाएगा तो यह मनाजर मैं आपको दिखाता हूँ जी को भाता अवुमाया की पुमाटीा अको एक्षेस को निह कुमा हमाचा जा मैं सामनो झाल प्वाल्प आम है अपल रखनल को बखना लीरा, झाल नट्सक्वाले लीर से एंग I सब्सक्राइysis मुझेब लीर सब्सक्राइब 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 झाल मुझेब लग जहां की लग दो अब खновने खिपशन बीन हो गां भागा क्फॉर्दा कि एलिज टो को कि एला क्पुर्च एलिए एल लिए कि एला कि लोग एल लड़किन झाले बादो फिर इड़े औरी है गया को लंग झाल टॉ का बार का बार का बार कि युर्ण के लाओ फिष्ग के सबस्ट कि एपनास्ट, टीक रेफिए, लावमें लज़ कोकी दिया थे इनके फड़ लगार, टीक बनास्ट, लावमें लगाओने पिके सबस्टाहदान कiksi इनके अंपादी से लाओना करेंरा, बनास्ट, पिक जखे लाओनाओने ही लाओने तो दोस्तों आप देख रहे हैं कि पहले इंजन का रुख जो था वो मशरक की तरफ था यहनी खोक्रोपार की तरफ यह जा रहा था तो अब यहां ट्रंटेबल से इसका रुख मेनियोली तब्दील करके अब इसका रुख हैदराबाद की तरफ कर दिया गया है तो अब यह 152 टाउन शालतीफ एक्सप्रेस को लेके अधराबाद जाएगा तो इसका रुख चेंज हो गया है एक बार इससे पहले भी एक बार मैंने यह आपको दिखाया था और आज भी इंशाला दोबारा यह वीडियो आपको दिखा रहा हूँ तो आपको उमेंद दे के पसंद आएगी अब एंजन जा रहा है तो चलते हैं एंजन के साथ है